पीम की मुख्य मंतरियों के साथ बैठक के बाद लॉकडाउन बढ़ना लगभकत है महराश्ट और पस्चिम मंगाल ने कर दिया है एलान जी हैं दोस्तों आपको बता दें आपने देखा होगा कि आज याने की पीम मोधी और सभी मुख्य मंतरियों की प्रेस कॉन्फरेंस हुई है ऐसे में आपको बताओं दोस्तों कि PM मोदी ने अभी ये एलान नहीं किया है कि lockdown को आगे बढ़ाया जाएगा या फिर ने बढ़ाया जाएगा लेकिन यहाँ पर एक बहुत ही काम की ख़वर जो आ रही है वो यह है कि ममताव एनरजी जो कि पस्छी मंगाल की CM है साथ ही साथ महराष्ट के उद्धव ठाकरे ने दोस्तों एक बड़ा एलान कर दिया है जी हैं दोस्तों आपको बता दें कि इन दोनों मंत्रियों ने मिल करके साफ साफ कह दिया है कि आने वाले दिनों में दोस्तों अभी और दिनों तक परतीबंध लागू रहेंगे जैसा कि हम सभी लोग को पता है कि हम घर से बाहर अभी नहीं निकल सकते हैं तो आपको बता दें कि इसकी अउधी को 30 अपरेल तक बढ़ा दिया गया है साथी साथ दिल्ली के सियम ने भी इसको सरहा है और साथी दिल्ली के सियम ने ये भी कहा है कि पियम मोदी भी इसके लिए राजी हो गए है और आने वाले दिनों में 30 अपरेल तक के लिए परतीबंध लगे रहेंगे कोई भी घर से बाहर नहीं आ पाएगा और इसके लिए उन्होंने पियम मोदी का धन्यवाद भी किया है तो मतलब साफ है अभी पियम मोदी ने इस बात को खुल करके नहीं बताया लेकिन आने वाल दिनों में कहा जा रहा है कि 14 अपरेल को पियम मोदी भी सामने आ करके इसके बारे में बयान देंगे और वो बता देंगे एक बार देज को सम्मोधन करेंगे और साथ ही वो इस्थिती के बारे में पूरी तरह से बताएंगे साथ ही साथ हो सकता है कि वो एक नई तरह की पहल करें जैसा कि हमने पहले भी दो बार देखा है और हो सकता है कि आने वाले दिनों में वो अब किलियर कर देंगे कि आने वाले दिनों में ये जो परतीबंद बढ़ाना है आगे 30 अपरेल तक या फिर परतीबंद को यहीं पर खतम कर देना है तो ऐसे में आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें जैसे ही कोई भी अपडेट आती है इस बारे में तो आपको हमसे सबसे पहले जानकारी मिल जाएगी धन्यवाद